बाब के प्यार की ये शान है के बाब का बस चले तो वह अपनी उमर भी काटके अपनी उलाद के नाम लिख दिया करें नन्ञे से आंखे और मुड़ी होई उंगलियां थी ये बात तब की है जब दुनिया मिरे लिए सोई होई थी नन्नी सी आंखे और मुड़ी हुई उंगलियां थी ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी नंगे से शरीर पे नया कपड़ा पहनाता था इद वीद की समझना थी पर फिर भी मेरे साथ मनाता था गर में खाने के वांदे थे पर एवडी में पैसा जुड रहा था और उसके खुद के सपने अधूरे थे पर मेरे लिए बुन रहा था ये बात तब की थी जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी वक्त कटा, साल बढ़ा पर तब भी सब अचान था मैं फिर भी उसकी जान था बिस्तर को गीला करना हो या फिर रातों को रोना एक बाप ही था जिससे च्छीना मैंने उसका सोना था सुबा फचर तक गोदों में खिलाता जूलों में हिलाता, फिर दिन में कमाता शाम में चला था, कभी खुद से परेशा, कभी दुनिया का सताया था एक बाप ही था जिसने मुझे रूते हो ऐसाया था अलवाजों से तो गुंगा था मैं, पर वो मेरे इशारे समझ रहा था मैं खुद इस बात सहरा हूँ, आज की कलवों मुझे किस तरहा पढ़ रहा था अबबा तो छोड़ो यार, अभी आ भी निकलाना था पर वो मेरी हर फरमाईशों को पूरा कर रहा था और मैं भी उसके लाड़ प्यार में अब ढलने लगा था घर से वो निकल ना जाये, अब उसके कदमों पे नजरे रखने लगा था और मुद्दे तो हाजार थे बाजार में उसके पास पर कब ढल जाएगा सूरज उसको इसका इंतिजार था और मैं भी दरवाजे की चौकट को ताकता रहता था जब होती थी, दस तक तो वाकर से जागता रहता था देख के उसकी शकल में दूर से चिलाता था जो भी इशारे मुझे आते थे, उससे उसे अपने करीब बुलाता था वो भी छोड़ चाल के सब कुछ मुझे सीने से लगाता था कभी हवा में उचालता था, कभी कर्तब दिखाता था मेरी एक उसकान के लिए कभी हाथी कभी घोड़ा बन जाता था और सो सकू, रात बर सुकून के साथ इसलिए पुरी रात एक करवट में गुजारता था इसलिए पुरी रात एक करवट में गुजारता था पर वो बच्पन शायद अब सो चुका था और मैं जवानी की दहलीज में कदम रखने लगा था उसकी कुर्बानी को उसका फर्ज समझने लगा था चाहे वो फिर खुद बिना पंखे के सोना हो या मुझे हवा में सुलाना या फिर एद का वो खुद पुराना कपड़ा पहनना हो और मुझे नया पहनाना या तपते हुए बुखार में वो ठंडे माते पर रखी हुए पट्टिया हो या मेरी हर जिप के आगे जुग जाना वो बच्पन था वो गुजर गया वो रिष्टा था वो सुकुड गया और मैं उस खुर्बानी के बुच को उठा नहीं पाया इसलिए वो शेहर में कहीं दूर छोड़ाया नया शेहर था नया शेहर की हवा मुझे चड़ने लगी थी अपने बाप की हर नसीहत मुझे एक बच्पना लगने लगी थी काम जो मिल गया था पैसा जो आने लगा था क्या जरूरत है बाप को यह सोच मुझ में पलने लगी थी और उधर मेरा बाप बेचैन था मेरी याद में कि कुछ रोज तो घर आजा बेटा बस यही था उसकी फर्याद में और मैं उससे हिसाब लेने लगा था जो दुनिया का कर्सदार बन चुका था क्या जरूरत है तुम्हे अब बू इतने पैसे की अभी यह सवाल करने लगा था अब घड़ी का काटा फिर पलट चुका था कल तक मैं किसी का बेटा था आज किसी का बाप बन चुका था और हसरतों का स्वेटर मैं भी भुनने लगा था कल क्या करेगा मेरा बेटा मैं भी यही सोचने लगा था अब दुनिया में ना उससे कोई आगे था ना कोई अपना था, सब पर आया था, बस वही एक सपना था तब मुझे में एक जजबात उमडने लगा था जिस जजबात से मैं हमेशा अंचान था कि कल क्या गुजरी होगी मेरे बाप पर, अब मुझे ये समझ आने लगा था पेलोस महबत की मुरत होता है बाब यो लफजों में न बुना जाए और कलमों से जो न लिखा जाए वो होता है बाब जो रोते हुए को हसा दे और खुद को माजूर बना के तुम्हें ख़़ा कर दे वो होता है बाब और यह एक मेसेज पुरी आवाम के लिए कि एक रोज एक रोज एक रोज तुम्हैं अहसास ≜ज़ोर हो कि मसरूफ तुम थे , अमरदराज वो होगा मैं कि वहा बचा है कुछ खास तुम्हारे पास तब तक जब तक बाप का साया तुम्हारे साथ होगा और जन्नत के तलब गार हो तो सीने से लगा लेना क्योंके वही कल जन्नत का सरदार होगा सब गिले शिक्वे मिटा के चिपक जाना उसको क्योंके आज तो बाप है पर वो कल तुम्हारे साथ नहोगा वो कल तुम्हारे साथ नहोगा और मैं इस नजम का कोई नाम रख नहीं पाया क्योंकि मैं बाप को एक लवज में बता नहीं पाया थैंक यू अगर बाप आपके साथ है तो फिर किसी चीज़ की जरूरत नहीं होती क्योंकि आपका बाप एक तरखत की मारिंद है फल्दार नहों तब भी वो साया देता है